Good morning dear student सभी प्यारे बच्चों को मेरा नमो नमः। टुडे डिस्कस कक्षा षष्ठम प्रथमः पाठः पुनरावृत्तिः। आज हम पुनरावृत्ति की कुछ मूल्यांकन असाइनमेंट्स के बारे में बात करेंगे, जो कि कुछ उनके क्वेश्चंस आंसर हैं। कुछ वर्ण संयोजन वर्ण वियोजन स्वरः व्यंजनः पुल्लिंगः स्त्रीलिंगः नपुंसकलिंगः के बारे में हम अध्ययन करेंगे। देखिएगा, मूल्यांकन असाइनमेंट जो दिए हुए हैं, प्रथम मह नंबर दिए हुए हैं कि स्वरान व्यंजनानि च पृथक कुरुत, जो स्वर हैं और व्यंजन है। जब भी च शब्द का प्रयोग होता हो दो शब्दों के बीच में, वह च शब्द और शब्द के रूप में क्या होते हैं, स्थगित होते हैं, स्थित होते हैं। तो यहाँ पर स्वरान व्यंजनानि च पृथक कुरुत, स्वरों व व्यंजनों को क्या करना है, आपको अलग करना है। देखिएगा फर्स्ट दिए हुए हैं यहाँ पर क, उ, व, ज, री, एक स्वर और व्यंजन को मिलाकर यहाँ पर कुछ वर्णों को दिए हुए हैं। मैंने पहले भी पुनरावृत्ति के पाठ में बताया था कि Sanskrit वर्णमाला में तेरह स्वर और तैंतीस व्यंजन होते हैं। तो उसी तेरह स्वर और तैंतीस व्यंजन को एक समूह बनाकर कुछ स्वरों और कुछ व्यंजनों को यहाँ पर लिखा गया है। तो आपको स्वराह और व्यंजनानि को अलग करना है। तो स्वर क्या है इसमें से और व्यंजन क्या है? ते तेरह स्वर जो होते हैं और तैंतीस व्यंजन होते हैं। इसमें से देखिएगा, जिस वर्णमाला में हलंत का प्रयोग होता हो वह हमेशा व्यंजन शब्द कहलाता है। जिस वर्णमाला में हलंत का प्रयोग ना होता हो वह स्वर कहलाता है। तो आप देखिएगा, जिस वर्णमाला में हलंत का प्रयोग है, जैसे क, उ, ज, ब, ली, य, ह, ली, स, छ, ड, ये सभी के सभी क्या हैं, व्यंजन शब्द हैं, यानी व्यंजनानि में लिखा जाएगा। ओके, जैसे स्वर की बात की जाती है, स्वरों की बात की जाती है, आप उ को स्वर को लिख सकते हैं, यहाँ पर उ लिख सकते हैं। ओके, उ को लिख सकते हैं और सबसे पहले एक लगातार जो रहती है, क्रम वाइज रहती है, उसको आप लिखेंगे। अ शब्द को पहले लिखिएगा, उसके बाद आ शब्द को लिखिएगा, आ शब्द को लिखिएगा, उसके बाद ई शब्द को लिखिए, उ शब्द को लिखिएगा, बड़ा उ शब्द को लिखिएगा, री शब्द को लिखिएगा, ए शब्द को लिखिए, ए शब्द को लिखिएगा, औ शब्द को लिखिएगा। इस प्रकार जो स्वर दिए हुए हैं आप स्वरों को लिख सकते हैं। व्यंजन की बात आएगी, क शब्द को लिखिएगा, हलंत डालिए, छ शब्द को लिखिएगा, हलंत डालिएगा, ज शब्द को लिखिए, हलंत लिखिए, ड शब्द लिखिए, हलंत लिखिएगा, स शब्द लिखिएगा, हलंत लिखिएगा, ब शब्द लिखिए, उसके बाद हलंत नीचे में दीजिएगा, य शब्द दिए हुए हलंत लिखिए, ल शब्द दिया हुआ है हलंत लिखिएगा, व शब्द दिया हुआ है हलंत नीचे में लिखिए और ह शब्द लिखा है उसके नीचे में हलंत लिखिएगा। तो इस प्रकार मैंने आपको स्वराह और व्यंजनानि को अलग किया है, पृथक करके आपको बताया। जब भी आप वीडियोस देखेंगे बुक्स को ओपन कीजिएगा, अच्छे से स्टडी कीजिए, जहां आपको समझने में दिक्कत होती है मेरे को बताइए, मैं पुनः उसको बताने की आपको कोशिश करूंगा। ओके, द्वितीय नंबर देखिएगा बच्चों, यहाँ पर द्वितीय नंबर की बात की जा रही है कि द्वितीय नंबर में जो दिए हुए हैं Sanskrit के कुछ वर्ण संयोजनम कुरुत, वर्ण संयोजन को अलग करना है आपको। वर्ण संयोजन यदि हुआ है, पहले मैंने वर्ण संयोजन के बारे में बताया था कि वर्ण संयोजन होते क्या हैं। जो वर्ण संयोजन होते हैं, अलग हुए वर्णों को जोड़कर वर्ण संयोजन कहलाता है। अलग हुए वर्णों को जोड़ना वर्ण संयोजन कहलाता है। जैसे ये जो दिए हुए हैं यथा के रूप में दिए हुए हैं कि च, ई, त, र, आ, र, ई, तो यहाँ पर जो वर्ण संयोजन है, वर्णों को जोड़ना, ये जो वर्ण है इनको जोड़कर एक चित्राणी शब्द का निर्माण किया गया है। तो जोड़ना संयोजन कहलाता है और तोड़ना वियोजन कहलाता है। ओके, क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पर क्वेश्चंस के बारे में बात की गई है। प्रथम नंबर दिए हुए हैं कि प्रथम नंबर में जो दिए हुए हैं, पहले नंबर में दिए हुए हैं क, नीचे हलंत दिए हुए हैं, उसी प्रकार क दिए हुए हैं, री दिए हुए हैं, स, प दिए हुए हैं, अ दिया है, ड़ दिया है और अह दिया हुआ है। तो इनको हम अगर एक शब्द के रूप में निर्माण करते हैं तो होते क्या हैं, क्या होंगे? जब शब्द का निर्माण करेंगे, शब्द का निर्माण करने से क्या होगा, पहले तो दिया हुआ है क री, तो क्या हो जाएगा यहाँ पर, क्री, क्री हो जाएगा। प अड़ह, क्या हो जाएँगे? एक शब्द का निर्माण करेंगे तो क्या हो जाएगा? कृपणः। यहाँ पर अह का मात्रा दिया हुआ है तो यहाँ पर अह का मात्रा लगेगा। अ का मात्रा दिया है तो प होगा। क्री का मात्रा दिया है, की और री क्री होते हैं। ओके, सेकेंड नंबर में बताया गया है व धन ई धन द धन व धन आ धन न, तो क्या होगा? विद्वान। क्या हो जाएगा? यहाँ पर छोटा ही का मात्रा दिया हुआ है, देखिएगा, तो यहाँ पर छोटा ही लगेगा, तो इसमें हम वी अददा मिले वा न, इस प्रकार हम विद्वान लिख सकते हैं। मैं नोट्स के रूप में आपको प्रोवाइड करूँगा, सभी चीज़ ध्यानपूर्वक देखते रहिएगा। उसके बाद नोट्स के रूप में जब प्रोवाइड करूँगा तो आप अच्छे से नोट्स बनाइएगा। ओके, थ्री नंबर दिए हुए हैं। तृतीय नंबर की बात की जा रही है छ धन अ धन त धन र धन अ धन म। यहाँ पर छ अ त र अ म दिए हुए हैं। स्वर और व्यंजन की सहायता से ही व्यंजन का प्रयोग होते हैं। व्यंजन की, व्यंजन का प्रयोग करने से स्वर की सहायता ली जाती है। तो यहाँ पर व्यंजन शब्द का प्रयोग कर रहे हैं, स्वर की सहायता ली जा रही है। तो यहाँ पर हो जाएगा छत्रम। अ का मात्रा है, अगर आ का मात्रा होता तो वहाँ पर छात्रम हो जाता। यहाँ पर अ की मात्रा दिया हुआ है तो क्या हो जाएगा? छ त्र म, तो इस प्रकार छत्रम हो जाएँगी। ओके, फोर्थ नंबर देखिएगा, चतुर्थ नंबर की बात की जा रही है। चतुर्थ में देखिएगा स धन र धन बड़ई के मात्रा है, धन म धन अ धन त धन ई, दोनों शब्दों में हमारी बड़ई की मात्रा लगा हुआ है, तो क्या हो जाएगा? श्री मान, श्रीमती, श्रीमती हो जाएगा। वह क्या हो जाएगा? श्री मती, क्योंकि दोनों में हमारी बड़ी के मात्रा लगी हुई है। तो ऐसे शब्दों का प्रयोग कीजिएगा। दोनों शब्दों को जब हम वर्ण संयोजन और वर्ण वियोजन पढ़ते समय मैंने आपको कुछ एग्जाम्पल्स के रूप में बताए थे कि कैसे मात्राओं का प्रयोग किया जाता है, कैसे वर्ण संयोजन किया जाता है, कैसे वर्ण वियोजन किया जाता है। ओके, फिफ्थ नंबर बात की जा रही है उ छोटो का मात्रा है यहाँ पर, ज ज व अ र अ म, तो इस प्रकार छोटो का मात्रा जब लगा हुआ है तो क्या हो जाएगा? वहाँ पर छोटो का मात्रा लगा हुआ है तो यहाँ पर हम पढ़ेंगे उज्ज्वल, उज्ज्वलम, उज्ज्वलम, ऐसे पढ़ सकते हैं। उज्ज्वलम, म दिया हुआ है, उ आधा ज मिले ज, व ल म, नीचे हलंत लिखेंगे, तो इस प्रकार उज्ज्वलम पढ़ेंगे हम। तो आप वर्ण संयोजन इस प्रकार कर सकते हैं। नीचे देखिएगा वर्ण वियोजन के बारे में बात की जा रही है। ख नंबर में वर्ण वियोजन इसके बारे में बताया गया है कि वर्ण वियोजन होते क्या हैं। मैंने पहले भी बताया था कि वर्ण वियोजन जो होते हैं जुड़े हुए वर्णों को अलग करना वर्ण वियोजन कहलाता है। जो जुड़े हुए वर्ण होते हैं उसको अलग करना वर्ण वियोजन कहलाता है। जैसे ऊपर में मैंने बताया वर्ण संयोजन क्या होते हैं, जब वर्ण संयोजन बनाने के लिए वर्णों को एक शब्द का निर्माण किया जाता है जो टूटा हुआ होता है। यहाँ पर जो जुड़े हुए शब्द हैं, जैसे कुर्वन्ति यथा के रूप में दिए हुए हैं, कुर्वन्ति एक शब्द का निर्माण किए हुए हैं, उसको अलग करके यहाँ पर हम लोग अलग किए हुए हैं, वर्ण वियोजन कहलाते हैं। ओके बच्चों, कृषका, कृषकाः, तो आप क्या करेंगे, कृषकाः की बात जा रही है। कृषकाः को जब हम तोड़ेंगे वर्ण वियोजन कहलाएगा। क यहाँ पर हलंत डालेंगे, उ क्योंकि री आएगा, यहाँ पर कृषकाः, कृषकाः की बात की जा रही है। क हलंत धन री धन स धन अ धन क हलंत धन आह, क्योंकि यहाँ पर कृषकाः की बात की जा रही है, यहाँ पर आ की मात्रा लगा हुआ है, तो इस प्रकार आप वर्ण वियोजन को, सॉरी वर्ण संयोजन को, वर्ण वियोजन को आप बना सकते हैं। उसी प्रकार शिक्षक की बात की जा रही है, स धन ई, क्योंकि यहाँ पर छुटाई की मात्रा है, तो आप क्या करेंगे, स श हलंत लिखेंगे, धन छुटाई की मात्रा देंगे, धन क का मात्रा लिखिएगा, हलंत डालेंगे, स धन अ धन क हलंत धन अह। तो इस प्रकार शिक्षक की बात की जाती है। शिक्षक छुटई की मात्रा है तो यहाँ पर छुटई का प्रयोग हुआ है, अह का मात्रा है तो यहाँ पर अह का प्रयोग हुआ है। ओके बच्चों, एनी डाउट? आगे बढ़ते हैं। व्याघ्री दिया हुआ है, व्याघ्री को भी प्रयोग आप उसी प्रकार करेंगे, मित्राणी को भी आप उसी प्रकार करेंगे, वर्णम को भी आप उसी प्रकार करेंगे। ये आप होमवर्क है, आप होमवर्क करेंगे इसको और होमवर्क ग्रुप में आप सेंड कीजिएगा। ओके, पेज नंबर देखिएगा, पेज नंबर फिफ्थ की बात की जा रही है। पेज नंबर फिफ्थ में आइएगा, यहाँ पर बात की जाई है कि शुद्धम विकल्पम चिनुत, आपको क्या करना है, शुद्ध विकल्प चुनकर आपको उत्तर देना है। यहाँ पर बात की जाई है, तृतीय नंबर पे बताई गई है कि कुछ क्वेश्चंस दिए हुए हैं, शुद्ध विकल्प चुनिए, शुद्ध विकल्प चुनकर आपको उत्तर दीजिएगा। प्रथम नंबर की बात की जा रही है, कति पुरुषाः भवन्ति, कति पुरुषाः भवन्ति कि जो पुरुष हैं, कति पुरुषाः, कति एकः द्वः क्या? त्रयः। तो जो पुरुष हैं, कति पुरुषः कति पुरुषः की बात की जा रही है, यानी बहुवचन के बारे में बात की जा रही है। पुरुषः तो बहुवचन में दो से अधिक होते हैं तो क्या हो जाएँगे यहाँ पर? त्रयः। कितने पुरुष होते हैं? कितने पुरुष होते हैं? कितने पुरुष होते हैं? तो तीन पुरुष होते हैं। उसी प्रकार बता की गई कि द्वितीय नंबर में बताया गया है, सिंहो इति पदे अस्ति। सिंहो सिंहो जो है इति पदे अस्ति, जो सिंह दिया हुआ है यह कौन से पद में है? कौन से पद में है? एक वचनम, द्विवचनम, बहुवचनम। तो सिंहो की बात की जा रही है। सिंहो मतलब होता है दो, दो सिंह के बारे में बात की रही है, तो यहाँ पर द्विवचन का प्रयोग होगा। ओके। मालाः, माला इति पदम, माला इति पदम अस्ति। माला कौन से पद में है? यह माला जो है वह कौन से पद में है? पुल्लिंग में है, स्त्रीलिंग में है, नपुंसकलिंग में है। माला जो होते हैं वो कौन से पद में आएँगे? माला शब्द एक स्त्रीलिंग है, माला किसी स्त्री का नाम भी होते हैं, तो माला जो शब्द है वह हमेशा स्त्रीलिंग में आते हैं। Sanskrit भाषायां स्वराः सन्ति, जो Sanskrit भाषा में कितने स्वर होते हैं? कितने स्वर होते हैं? अभी कुछ देर पहले मैं बताया कि त्रयोदश, त्रयोदश स्वर होते हैं, तो आप त्रयोदश को टिक लगाएंगे। इस प्रकार मैंने Sanskrit भाषा के बारे में बताया। पंचम नंबर में देखिएगा, लृ इति वर्णः अस्ति। आप जब अभी कुछ समय मैंने पहले स्वराः व्यंजनानि पृथक कुरुत के बारे में बताया कि कौन से स्वर और कौन से व्यंजन हैं, तो ली जो स्वर स्वर हैं वह स्वर शब्दों का प्रयोग होता है। तो इस प्रकार आप स्वर में टिक लगाइएगा। ओके, सिक्स नंबर दिए हुए हैं। षष्ठ नंबर के बारे में बात की जा रही है कि पुष्पाणि इत्यत्र वचनम अस्ति, इत्यत्र वचनम अस्ति, जो पुष्पाणि है यह कौन से वचन में है? कौन से वचन में है? पुष्पाणि की बात की जा रही है, तो एक पुष्प की बात की जाती है तो पुष्प होते हैं, पुष्प पुष्पाणि, पुष्प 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 पुष्पाणि, पुष्पाणि बहुवचन का प्रयोग है क्योंकि बहुत सारे पुष्प के बारे में बात की जा रही है। ओके, सप्तम नंबर में देखिएगा, व वर्ण अस्ति, वह जो वर्ण है वह कौन सा है? स्पर्श व्यंजन है, अंतःस्थ व्यंजन है कि ऊष्म व्यंजन है? आप वह शब्द को जब भी बात की जाती है, मैंने पिछले क्लासेस में बताया था जब अंतःस्थ व्यंजन कौन से होते हैं, कौन सा स्पर्श व्यंजन होते हैं, कौन सा उष्म व्यंजन होते हैं। तो आप अंतः यस्त व्यंजन को टिक लगाइएगा। ओके, अष्टम नंबर की बात की जा रही है, ह वर्ण भवति, ह वर्ण होते हैं, क्या होते हैं? अंतःयस्त, स्पर्श की उष्म होते हैं, तो उष्म व्यंजन होते हैं। हाँ, तो उष्म व्यंजन को आप टिक लगाइएगा। इस प्रकार मैंने कुछ शुद्धन विकल्पन उत्तरित के बारे में बताया कि शुद्धन विकल्पन उत्तरित क्या होती हैं, तो आप भी अच्छे से इसको देख के समझ के लिखिएगा। पदानी वचनानुसारम विभज्य लिखत, आपको क्या करना है, चतुर्थ नंबर की बात की जा रही है। चतुर्थ क्वेश्चन जो है, जो पद है वचन के अनुसार विभाजित करें, आपको करके क्या करना है, लिखना है। तो इस प्रकार एक वचन के बारे में बताया गया है, द्विवचन के बारे में बताया गया है, बहुवचन के बारे में बताया गया है। एक वचन का प्रयोग तभी किया जाता है जब एक ही शब्द का प्रयोग किए जाते हैं। द्विवचनम का प्रयोग तब कहते हैं, तब किया जाता है जब दो वस्तुओं का प्रयोग होता हो। बहुवचन का प्रयोग तब किया जाता है जब दो से अधिक वस्तुओं का प्रयोग होता हो, वहाँ बहुवचन का प्रयोग होते हैं। ओके, तो इस प्रकार ये जो क्वेश्चन दिए हुए हैं आप देखिएगा, ये जो क्वेश्चन दिए हुए हैं मैं नोट्स के रूप में आपको प्रोवाइड करूँगा। ये जो दिए हुए हैं इसको आप वचन के हिसाब से आपको, जैसे बाला, यहाँ पर बाला लिखेंगे, बाला शब्द यहाँ पर दिए हुए हैं, ये बाला शब्द दिया हुआ है। उसके बाद अजय, अजय शब्द ये द्विवचन में आते हैं, दो बकरी के बारे में बात की जा रही है। उसके बाद गजाहा, गजा जो शब्द है एक से दो से अधिक हाथी के बारे में बात की जा रही है। तो इस प्रकार आप वृद्धम, पुष्पम, अजय, नक्षत्राणि, फले, लता, कृषको, शुको, रसनेत्राणि, अम्बा, रेखा, मृग, मृषको, रमे, मांडुकः, मीनः, तोलाः, इस प्रकार आप वचन के हिसाब से उसको मैं आपको नोट्स के रूप में प्रोवाइड करूंगा, तो अच्छे से उसको आप समझ के लिखिएगा। ओके, मैंने कुछ ऐसे शब्दों का निर्माण किया है, देखिएगा पेज नंबर देखिएगा सिक्स के बारे में बात की जा रही है। सिक्स में कुछ दिए हुए हैं। पेज नंबर सिक्स के बारे में देखिएगा कि शुद्धम वर्ण वियोजनम चुनित, शुद्धम वर्ण वियोजन चुनित के बारे में बताया गया है कि आप कैसे वर्ण वियोजन को चुनकर आप लिख सकते हैं। वर्ण वियोजन चुनित दिया हुआ है, शुद्धम वर्ण वियोजन चुनित। यहाँ पर देखिएगा कि पंचम नंबर जो क्वेश्चन है कि आपको शुद्धम वर्ण वियोजन चुनित, जैसे भूमि दिए हुए हैं, मूर्खा दिए हुए हैं, घृणा दिया हुआ है, पल्लवा दिया है, इनका आप वर्ण वियोजन करते हैं तो इनकी जो वर्ण वियोजन होते हैं, जैसे शब्दों को तोड़ना वर्ण वियोजन कहलाता है, शब्दों को जोड़ना वर्ण संयोजन कहलाता है। तो यहाँ पर वियोजन के बारे में बात की जा रही है। तो भूमि के जो सही हैं, क शब्द चार ऑप्शन दिए हुए हैं, क ख ग, आप इसमें से कौन सा आपको सही लग रहा है आप उस हिसाब से आप अपना आकलन कीजिएगा। जैसे यहाँ पर भूमि है, भ बड़ऊ का मात्रा है, आप देखिएगा कहीं बड़ऊ का मात्रा होगा तो ये छोटऊ का मात्रा है, ये नहीं आएगा। यहाँ पर बड़ऊ का मात्रा है, यहाँ पर नहीं आएगा, आप इनको काट दीजिएगा। दो ऑप्शन दिए हुए हैं, दो ऑप्शन में से कौन सा होगा उसको देखिएगा। म में छोटई का मात्रा है तो यहाँ पर बड़ई का मात्रा दिया हुआ है, ये ऑप्शन कट जाएगा। तो यहाँ पर ये जो ऑप्शन दिए हुए हैं ये सही ऑप्शंस हैं। तो इस प्रकार आप अपना आकलन क्षमता बढ़ा सकते हैं। तो मूर्खा का प्रयोग उसी प्रकार आप कर सकते हैं, घृणा का प्रयोग कर सकते हैं, पल्लवा का प्रयोग आप कर सकते हैं। तो इस प्रकार आप कोशिश कीजिएगा बनाने का। चार ऑप्शन दिए हुए हैं, चारों ऑप्शन में से अच्छे से स्टडी कीजिए और देखिएगा। जैसे मूर्खा के बारे में बात की जा रही है, मूर्खा जो दिए हुए हैं, मूर्खा यहाँ पर बड़ऊ का मात्रा दिए हुए हैं। बड़ऊ का मात्रा कहाँ कहाँ है देख लीजिएगा। ये ऑप्शन में बड़ऊ का मात्रा है, ये ऑप्शन में बड़ऊ का मात्रा है, ये दोनों ऑप्शंस काट दीजिएगा ऐसे, क्योंकि वो आएगा ही नहीं, क्योंकि वहाँ पर बड़ऊ का मात्रा है, यहाँ छोटऊ का मात्रा दिया हुआ है। तो बड़ऊ का मात्रा में अर्ख अह का मात्रा दिया है, यहाँ पर अह का प्रयोग हो रहा है, यहाँ पर आ का प्रयोग हो रहा है, तो ये भी कट जाएगा। तो ऑप्शन आपका ये हो जाएगा। ओके, घृणा की बात की जा रही है, घृणा में आ का मात्रा दिया हुआ है, तो आ का मात्रा जहाँ आपको दिख रहा है, जैसे ये और ये, ये दोनों कट जाएंगे। तो इस प्रकार आप ये जो दिख रहा है ये दोनों कट जाएंगे। तो इस प्रकार आप दोनों को बना सकते हैं कि घृणा कौन सा है, घृणा शब्द का प्रयोग क्या होती है। जैसे पल्लवः के बारे में बात की जा रही है, पल्लवः जो दिए हुए हैं, पल्लवः को आप देखिएगा, पुत्रः को देखिएगा। इस प्रकार आप अपने ऑप्शंस को देखकर बना सकते हैं। ओके, पल्लवः का जो प्रयोग हुआ है, आप ख शब्द को उत्तर चूज कर सकते हैं, ख शब्द आप दिए हुए सही शब्द हैं। पुत्रः का प्रयोग जब हुआ है, सॉरी ख शब्द नहीं होगा, यहाँ पर पल्लवः जो शब्द दिए हुए हैं, पल्लवः शब्द जो दिए हुए हैं, यहाँ पर घ आपका ऑप्शंस में होंगे। ओके, पुत्रः शब्द का जब प्रयोग करेंगे, पुत्रः शब्द को देखिएगा, पुत्रः जो दिए हुए हैं यहाँ पर ख शब्द का प्रयोग में आपको आंसर लिखेंगे। ओके, जैसे ज्ञानम की बात की जा रही है, ज्ञानम में भी आप देख सकते हैं, ज्ञानम में दिया हुआ है घ शब्द का आपका आंसर होगा। तो इस प्रकार आप अपने ऑप्शंस को चूज कर सकते हैं। कुछ प्रोजेक्ट, प्रोजेक्ट वर्क दिए हुए हैं, परियोजना कार्य दिए हुए हैं, परियोजना कार्य को आप अच्छे से स्टडी कीजिएगा। परियोजना कार्य आपके नॉलेज के लिए है कि आप कितना मतलब पढ़ाई के हिसाब से आपकी वर्ग क्षमता कैसे हो रही है। पाठ्यपुस्तक पुल्लिंग स्त्रीलिंग नपुंसकलिंग विसंति शब्दान चित्वा लिखत, आपको पाठ्य पुस्तक में जो पुल्लिंग स्त्रीलिंग नपुंसकलिंग दिए हुए हैं उनके बीस बीस शब्द चुनकर आपको क्या करना है, लिखना है। उसी प्र, उसी प्रकार पदनाम पदानाम वर्ण वियोजन कुरु, आपको कुछ पद को चुनकर आपको लिखना है।
ये जो मूल्यांकन असाइनमेंट है आप लोग देखिएगा, अच्छे से कीजिएगा। जैसे समझ में दिक्कतें आती हैं समझने में मेरे को बताइए, मैं पुनः उसको बताने की आपको कोशिश करूँगा। नेक्स्ट क्लासेस में हम बात करेंगे कुछ अकारांत पुल्लिंग के बारे में बात करेंगे। द्वितीय चैप्टर अकारांत पुल्लिंग, आप अकारांत पुल्लिंग को पढ़ के आइएगा। अकारांत पुल्लिंग के बारे में हम स्टडी करेंगे कि अकारांत पुल्लिंग क्या होती हैं, स्त्रीलिंग क्या होती हैं, नपुंसकलिंग क्या होती हैं। अकारांत शब्दों से बहुत सारे शब्द के बारे में हम बात करेंगे। ओके, बाय बेटा।